Hello everyone, welcome to all of you on Geopolitics. Now Islamic Republic countries में रमज़ान की क्या इंपॉर्टेंस है ये I am sure आप लोगों को पता ही होगा। एग्जाम्पल के लिए ऐसे बता रहा हूँ मैं आपको, जैसे क्रिश्चियनिटी में क्रिसमस को और गुड फ्राइडे को सेलिब्रेट करते हैं ना, और जैसे हिंदूज़ में हम दीपावली को सेलिब्रेट करते हैं, इसके अलावा जन्माष्टमी को सेलिब्रेट करते हैं, ठीक ऐसे ही जो इस्लामिक कंट्रीज़ होती है इनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है इनका रमज़ान का फेस्ट। रमज़ान का जो ये टाइम पीरियड होता है ना, ये काफ़ी स्पिरिचुअल होता है इस्लामिक कंट्रीज़ के लिए। इसमें लोग फास्ट रखते हैं, प्योर डेडिकेशन चाहिए होती है, प्योर माइंडसेट चाहिए होता है और काफ़ी स्पिरिचुअल होता है ये। लेकिन इस बार जो इस्लामिक कंट्रीज़ की गवर्नमेंट है ना, इसके अलावा जो वहाँ के सिटीजन्स हैं उनमें इस फेस्ट को लेकर बिल्कुल भी एंथुजियाज्म नहीं है। और इसका जो रीज़न हैगा ना, वो है इसराइल Hamas की वॉर, जो कि Hamas के सात अक्टूबर को इसराइल पर टेरर अटैक करने के बाद शुरू हुई थी। इसके बाद इसराइल की गवर्नमेंट ने ना gaza में Hamas के खिलाफ अपनी एक वॉर शुरू कर दी थी, जो कि नॉर्थ में gaza से शुरू हुई थी और अब जो साउथ में rafah है ना, वहाँ तक आ गई है। और अब rafah की बॉर्डर पर जो इसराइल की फोर्सेस खड़ी हुई है ना, यही सबसे बड़ा क्वेश्चन था कि ये rafah को कब इन्वेड करेंगी, क्योंकि जो इसराइल की गवर्नमेंट है ना, उन्होंने साफ कर दिया था अगर Hamas ने हमारे सिविलियंस को नहीं छोड़ा ना, तो हम नहीं देखेंगे कि रमज़ान कब है और कब ख़त्म होगा, हम वैसे ही rafah को भी इन्वेड कर देंगे जैसे हमने gaza को इन्वेड किया था। और इसराइल के आगे ना सवाल कई थे, अगर हमने rafah को इन्वेड कर दिया तो इंटरनेशनल कम्युनिटी से जो प्रेशर आएगा उससे कैसे डील करेंगे, इसके अलावा hezbollah ने अगर नॉर्थ में कुछ बड़ा कर दिया तो क्या करेंगे, इसके अलावा वो कौन सा प्लान इंप्लीमेंट करे rafah में सिविलियंस को बचाने के लिए जो नॉर्थ में हमने gaza में किया है उससे अलग होगा। इसके अलावा एक सबसे बड़ा सवाल ये भी था, रमज़ान का जो टाइम पीरियड है, क्या इतने से टाइम पीरियड में पूरे gaza में आईडीएफ अपना ऑपरेशन चलाकर वापस आ भी जाएगी? और इसको लेकर जो benjaminnetanyahu है ना इसराइल के पीएम, वो पूरी तरीके से अश्योर रहेंगे कि आईडीएफ बड़े आराम से जो ये ऑपरेशन है लीड कर लेगी और वापस भी आ जाएगी। लेकिन फिलहाल के लिए USA से, यूरोप से और मिडिल ईस्ट की कंट्री से जो प्रेशर इसराइल को मिल रहा है ना, उसको ध्यान में रखते हुए अब ceasefire की बात चल रही है, जिसमें ये अश्योर किया जाएगा कि इन्वेजन जो है ना किसी भी तरीके की रमज़ान के टाइम में ये ना हो। इस्लामिक कंट्रीज़ के लिए और gaza के सिविलियंस के लिए ये बहुत अच्छी खबर है। एक और अच्छी खबर जो gaza के सिविलियंस के लिए सामने आ रही है ना, वो ये है कि जो इसराइल है ना, ये वेस्टर्न कंट्रीज़ के प्रेशर में आकर अब जो gaza है ना, इसके लिए humanitarian एड का जो एक्सेस है ये प्रोवाइड करने वाला है। और इसको लेकर जो डेवलपमेंट है ना, वो पेरिस टॉक से अलग शुरू हो चुकी है। अभी रिसेंटली ही USA ने ये बताया कि वो gaza में आने वाले समय में फूड एयर ड्रॉप करेगा और ऐसा उन्होंने किया भी। USA के साथ साथ जॉर्डन ने, इसके अलावा यूएई ने और इजिप्ट ने भी ऐसा ही किया। और अभी जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ ना, तब यूके ने, इसके अलावा यूरोपियन कंट्रीज़ ने ये प्लेज किया है कि वो ईयू की लीडरशिप में USA के साथ मिलकर gaza में जो फूड डिलीवरी का प्रोग्राम है ना, ये आने वाले समय में शुरू करने वाले हैं। ऑल्दो gaza के सिविलियंस के लिए ये एक बहुत अच्छी खबर है, लेकिन फूड डिलीवरी के नाम पे ये जो एयर ड्रॉप का प्रोग्राम शुरू किया गया है ना, ये बिल्कुल भी सफल नहीं हो पाएगा पूरी तरीके से। इसके अलावा इसराइल किस तरीके से ये जो वॉर है इसको अब अपने फेवर में करने के लिए थोड़ा सा ब्रेक ले रहा है, ये सब तो मैं आपको बताऊंगा ही। साथ ही मैं आपको ये भी बताऊंगा कि क्यों इसराइल और Hamas के बीच में ये जो टाइम पीरियड है ना, असल में एक तरीके की डेडलाइन है। अगर इस बीच कोई बड़ा समझौता हो जाता है, जैसे कि humanitarian एड के बदले में सिविलियंस को छोड़ देना, तो शायद एक बार को कुछ बड़ा बदलाव आ जाए और ये जो वॉर है अब एंड हो जाए, वरना Hamas और इसराइल की जो ये राइवलरी है ना, ये रमज़ान के बाद भी वहीं पहुंच जाएगी जहां रमज़ान से पहले थी।
ये सब मैं आपको अपनी इस वीडियो में बताऊंगा, पर वीडियो को आगे शुरू करने से पहले Geopolitics की इंटरेस्टिंग अपडेट्स के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। नाउ जब gaza में इसराइल ने अपना ऑपरेशन शुरू किया था ना Hamas के खिलाफ, तो गवर्नमेंट ने, इसके अलावा बहुत से थिंक टैंक्स ने और बहुत से दूसरे जो इंस्टीट्यूशंस हैं उन्होंने अपनी अपनी रिपोर्ट पब्लिश करी थी, जिसमें यह बताया था कि इस पूरे ऑपरेशन में सात महीने से लेकर एक साल तक का जो टाइम है वो लग जाएगा। टाइम फ्रेम को लेकर एक बार को ये सभी आपस में एग्री नहीं करते थे, लेकिन एक टॉपिक जिसके ऊपर ये सब एग्री कर रहे थे ना, वो ये था कि अब Hamas के खिलाफ जो अपना ऑपरेशन gaza में लीड करेगा ना इसराइल, इसकी जो कीमत है वो gaza के सिविलियंस को चुकानी पड़ेगी। और ये इसराइल की डिफेंस फोर्सेस के gaza में घुसने के साथ ही शुरू हो गया था, जब इसराइल ने शुरुआत में ही पानी की सप्लाई काट दी थी, इसके अलावा इंटरनेट बंद कर दिया था, साथ ही में एयर ब्लॉकेड कर दिया था और जो फूड सप्लाई है वो भी रोक दी थी। और टू बी ऑनेस्ट इसराइल को इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम हुई नहीं। वेस्टर्न कंट्रीज़ ने यूएन में, इसके अलावा आईसीजे में जिस तरीके से इसराइल का सपोर्ट किया, इसराइल के लिए काफ़ी आसान हो गया था। और इसराइल ने ना इसका बहुत फ़ायदा उठाया, अपना जो ये पूरा मिलिट्री का ऑपरेशन हैगा ये कंप्लीट कर लिया और अभी अपने लास्ट फेज में आ गया है। लेकिन अपने इस लास्ट फेज में आकर ही ना इसराइल को अब सबसे ज़्यादा बैकलैश का सामना करना पड़ रहा है। इंग्लिश लिटरेचर की एक कोट हैगी, here is no more space to escape, अब आपके पास भागने के लिए रास्ता ही नहीं है। और ये gaza के सिविलियंस के लिए बोल रहा हूँ मैं। और इन लोगों के पास अब कुछ भी नहीं है, ना ही पीने के लिए पानी है, खाने के लिए खाना है, जो कुछ मिला करता था एड के थ्रू वो भी ट्रक सब आते नहीं है। लेकिन अब जो इसराइल के ऊपर प्रेशर बन रहा है ना, वेस्टर्न कंट्रीज़ ने बनाया है और जो मिडिल ईस्ट की कंट्रीज़ ने बनाया है, इसकी वजह से एक अच्छी डेवलपमेंट ये हो रही है कि इसराइल अब एयर ड्रॉप करने के लिए तैयार हो गया है। जो फूड है उसकी परमिशन दे रहा है कि आप एयर ड्रॉप कर सकते हैं। इसीलिए अभी आपने सोशल मीडिया पे फुटेजेस देखी होंगी जिसमें यूएई, जॉर्डन और USA के जो कुछ एयरक्राफ्ट हैंगे ये gaza में जो फूड है वो एयर ड्रॉप कर रहे हैं। लेकिन क्या ये काफ़ी है? नंबर्स के बेस पे अगर मैं आपको बताऊँ ना तो पूरे gaza की जो आबादी हैगी वो तेईस लाख के लगभग है और rafah की जो इस समय जो आबादी हैगी ना वो चौदह से पंद्रह लाख के लगभग हैगी। पहले इतनी नहीं थी, वॉर की वजह से नॉर्थ से साउथ में बहुत सारे gaza के सिविलियंस आए हैं, इस वजह से जो नंबर है वो ज़्यादा हो गया है। और इस बड़ी आबादी को अगर आप चाहते हो, जो फिलहाल अभी ऐसी भी फुटेजेस सामने आ रही है जिसमें देखने को मिल रहा है कि ये मिलकर कुएँ खोद रहे हैं ताकि जो पानी की कमी है उसको दूर कर सकें, अगर ऐसी आबादी को आपको भरपेट खाना खिलाना है ना तो जाहिर सी बात है दिन में कम से कम ये तीन बार खा सकें, इतना तो आपको फूड एयर ड्रॉप करना ही पड़ेगा। और नंबर्स के बेस पे इसके लिए कितनी फ्लाइट लगेंगी ना, इसका एस्टिमेट अभी निकाला गया था, तो कम से कम दिन में एक सौ सत्तर C one thirty Globemaster aircraft की फ्लाइट gaza के लिए चलानी पड़ेंगी, जो हर दिन कम से कम two million M R E Gaza में एयर ड्रॉप करेंगी, तब जाकर जो लोगों की ज़रूरतें हैं ना वो पूरी हो पाएंगी। और अभी के लिए क्या हो रहा है, USA ने एक तारीख को चालीस हज़ार के लगभग और चार मार्च को लगभग छत्तीस हज़ार के आसपास जो पैकेट फूड हैं वो ड्रॉप किए हैं और इतने पचास हज़ार के आसपास दूसरे देशों ने किए हैं। और ये आ कहाँ से रहे हैं? अभी के लिए जो एयर ड्रॉप का प्रोग्राम हैगा ना, ये यूके का साइप्रस में एक मिलिट्री बेस हैगा, वहाँ से लीड किया जा रहा है। इसके अलावा नाटो का टर्की में एक ऑपरेशन फैसिलिटी हैगी, एक मिलिट्री बेस, वहाँ से लीड किया जा रहा है। और ये कहीं से भी ना कॉस्ट इफेक्टिव नहीं है। इसका रीज़न मैं आपको बताता हूँ। इसराइल का अगर आप अभी स्टांस देखोगे ना तो उसने पूरे gaza की जो है ब्लॉकेड की हुई है, जिस वजह से जो एयर स्पेस है वो बंद किया हुआ है। एक बड़ा सवाल ये भी हैगा, ये जो एयरक्राफ्ट जाते हैं ये लैंड कहाँ करेंगे? क्यों? क्योंकि पूरे gaza में ना आपको एयरपोर्ट कहीं नहीं मिलेगा। जो फैसिलिटी हैगी ना एयर की ट्रैवल करने की, वो बिल्कुल तबाह की हुई है। rafah में बहुत पहले एक एयरपोर्ट हुआ करता था, सेंचुरी की शुरुआत में ही उसको बंद कर दिया गया, फिर बाद में इसराइल ने उसकी बॉम्बिंग भी की। और ये जो एयर ड्रॉप का प्रोग्राम चला रखा है ना, ये कहीं से भी फाइनेंशियली बिल्कुल भी बेनिफिशियल नहीं है, क्योंकि gaza में जो एड के ट्रक पहले जाया करते थे ना, वही बड़ी मुश्किल से सत्तर से अस्सी परसेंट जो gaza के सिविलियंस हैं उनकी ज़रूरतें पूरी कर पाते थे। और इसके कंपैरिजन में अगर अभी आप नंबर्स को देखोगे ना, जो एड ड्रॉप की गई है वो बहुत कम हैगी। और ये जो एयर ड्रॉप किया जा रहा है ना फूड, ये कहीं से भी बेनिफिशियल नहीं है। रीज़न रैंडमली ड्रॉप कर दे रहे हैं कहीं भी, जहाँ भी खबर मिलती है सिविलियंस इकट्ठा आएंगे, वहाँ जाएंगे, थोड़ी सी दूरी पर एयर ड्रॉप कर देंगे। अभी जो फुटेज सामने आई है ना, उसमें देखने में आया जो कितना सारा खाना आएगा वो मेडिटेरेनियन सी के बिल्कुल कोस्ट के पास है ना, वहीं एयर ड्रॉप कर दिया। और कुछ केसेस में तो ये भी देखने में आया जो पैराशूट है ना वो खुला ही नहीं, इसलिए जो कंटेनर थे ना बिल्कुल एयर ड्रॉप करने के लिए जो लोड किए गए थे वो क्रैश लैंडिंग कर गए घर के ऊपर, और जो वहाँ पे जो कुछ सिविलियंस थे ना उनकी भी जानें चली गई। और फाइनेंशियली अगर आप इसे देखोगे ना तो ये कहीं से भी बेनिफिशियल है नहीं। एक सी वन थर्टी ग्लोब मास्टर की जो फ्लाइट है ना एक घंटे की, वो आठ हज़ार डॉलर के लगभग पड़ रही है। जो एड जो ट्रक जाया करता था ना उसके कंपेरिजन में कहीं ज़्यादा है। और वेस्टर्न कंट्रीज़ के जो मैं आर्टिकल पढ़ रहा हूँ ना, उसको देख के तो यही लगता है वो अपनी कंट्रीज़ के सिटीजन्स को यही बताते हैं कि देखिए हम gaza के लिए कितना कुछ कर रहे हैं, इतना खर्चा करके भी हम उनको खिला रहे हैं। लेकिन सवाल यही है ये परिस्थिति बनी कैसे और क्या कोई इससे ज़्यादा अच्छा ऑप्शन अवेलेबल है? बिल्कुल एक ऑप्शन हैगा, और यूएन में इसको लेकर टॉक्स भी चल रही हैं कि इसराइल का अशदोद जो तीसरा सबसे बड़ा पोर्ट हैगा ना मेडिटेरेनियन सी में, इसका एक्सेस अब humanitarian एड के लिए gaza के सिविलियंस को प्रोवाइड कर दिया जाए। बेसिकली जो वेस्टर्न कंट्रीज़ अभी ऑपरेशन चला रही है ना फूड एड ड्रॉप करने का gaza में, इसको अब बाई सी किया जाएगा और ये काफ़ी हद तक जो है ना कॉस्ट इफेक्टिव भी होगा। और ये सब इसराइल कर क्यों रहा है? क्योंकि इसराइल के अभी जो जीडीपी के नंबर्स सामने आए हैं ना, इसराइल को अभी जो वॉर है काफ़ी हर्ट कर रही है। लेकिन दूसरी तरफ इसराइल की जो एक साइजेबल पॉपुलेशन है ना, वो अभी सर्वे में ये साफ साफ कह रही है कि जो हाल आपने gaza में Hamas का किया है ना, एक बफर जोन बना के उनको पीछे ढकेल दिया, एक बार को अब यही काम आप नॉर्थ में hezbollah के खिलाफ कर दो और एक बफर जोन वहाँ भी बना दो। लेकिन दूसरी तरफ इसराइल को ना बैकलैश का सामना करना पड़ रहा है इंटरनेशनली। अब यूरोप वैसा साथ नहीं दे रहा इसराइल का जैसे पहले दे रहा था, USA भी अब इसराइल को कंडेम कर रहा है, पहले की तरह साथ नहीं दे रहा। और विद इन इसराइल भी अगर आप देखोगे ना तो benjaminnetanyahu के खिलाफ प्रोटेस्ट हो रहे हैं और बात चल रही है कि अर्ली इलेक्शंस होंगे अब इसराइल में, और इसका नतीजा benjaminnetanyahu देख पा रहे हैं, उनके खिलाफ जो इंक्वायरी हुई है उस हिसाब से लगता नहीं है कि benjaminnetanyahu अब जीत पाएंगे, अनलेस आईडीएफ एक बार को rafah को इन्वेड ना करे, लेकिन Hamas के जो बड़े लीडर्स हैं इनका इनकाउंटर कर दे और साथ ही में अपने सिविलियंस को वापस ले आए और Hamas के खिलाफ जो जंग उसने शुरू करी है ना, ठीक ऐसा ही कुछ जो बड़ा है वो hezbollah के खिलाफ नॉर्थ में कर दे। तो एक बार को बीबी के ऊपर जो स्टिग्मा लगा हुआ है ना कि आपके टेन्योर में एक ऐसा बड़ा हमला इसराइल के ऊपर हुआ था, वो तो मिटेगा नहीं। लेकिन कल को जब History की स्टडी की जाएगी ना, तब ये भी याद रखा जाएगा कि इसराइल ने इसके बाद जो अपना ऑपरेशन शुरू किया था, इसने hezbollah की और Hamas की कमर तोड़ के रख दी थी। और ये जो एम्बिशियस टारगेट हैगा ना, यही इसराइल का इस समय क्लियर कट मोटो हैगा और इसी को अचीव करने के लिए इसराइल काम कर रहा है। इसीलिए जो अभी रमज़ान का टाइम हैगा ना, ये एक तरीके का डेडलाइन हैगी। इस बीच अगर कुछ बड़ा हो जाता है तो ठीक है, वरना रमज़ान से पहले इसराइल और Hamas की जो दुश्मनी थी वही रमज़ान के बाद भी होगी और इसराइल का जो स्टांस है जो उसने पहले लिया था वही आगे बना रहेगा। फिलहाल के लिए यह है इस वीडियो का एंड। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। See you in next one, till then have fun.